इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ जियो के फ़ोन में ऐप को अपडेट कैसे करते हैं। अगर दोस्तों आपके पास जियो का कीपैड वाला फ़ोन है और आप अपने कीपैड वाले फ़ोन में जो है किसी भी ऐप को अपडेट करना चाहते हैं लेकिन आपको पता नहीं है कि उसे आप अपडेट कैसे कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखें एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों jio phone में किसी भी ऐप को अपडेट करना काफ़ी आसान है। अपडेट हम किस लिए करते हैं, क्योंकि कभी कभार जो कोई भी एप्लीकेशन होता है ना वो काम नहीं करता है, इसके कारण जो है हम उस एप्लीकेशन को अपडेट करना चाहते हैं। तो हम कैसे अपडेट कर सकते हैं आइए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ऐप्स वाले ऑप्शन में आना है। सबसे पहले बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर कुछ इस तरह से जो है ऑप्शन में आपको चले आना है। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको आप वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है, आपको थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है। एंड अगर आपको यहाँ पर वीडियो ना समझ में आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। एंड इसके बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पर इस बटन के इस तरीके से प्रेस करके जो है नीचे आपको चले आना है। एंड यहाँ पे आपको जो है एक एप्लीकेशन ढूंढना है जो कि हर एक फ़ोन में होता है, हर एक जियो के मोबाइल में होता है, जो कि नाम होता है जियो स्टोर, ठीक है। जैसे कि हम लोग नॉर्मल फ़ोन चलाते हैं ना तो उसमें होता है प्ले स्टोर, ठीक है। लेकिन इस फ़ोन में क्या होता है, प्ले स्टोर नहीं होता है, इस फ़ोन में होता है जियो स्टोर, जियो का खुद का स्टोर होता है। तो आप ये वाला एप्लीकेशन देख सकते हैं, ये रहा जियो स्टोर। आपको इस पर क्लिक करना है और इस एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। एंड अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको ढेर सारा एप्लीकेशन मिलेगा। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन होगा वो सब के सब यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो मुझे जिस भी एप्लीकेशन को अपडेट करना है, आप चाहे तो यहाँ से उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल भी कर सकते हैं। एंड अगर मुझे जिस भी एप्लीकेशन को अपडेट करना है उस एप्लीकेशन को यहाँ पे मैं सबसे पहले ढूंढ लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे कि मुझे यहाँ पर एक जियो चैट एप्लीकेशन होता है, ठीक है, वो मुझे यहाँ पे अपडेट करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा जियो चैट एप्लीकेशन, हम इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इस पर क्लिक करते हैं एंड क्लिक करने के बाद जो है ये एप्लीकेशन ऑलरेडी अपडेट है, तो ये कुछ इस तरीके का ऑप्शन देगा। अगर दोस्तों जो एप्लीकेशन अपडेट नहीं होगा ना वो यहाँ पे किस प्रकार का दिखेगा, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जियो वीडियो कॉल, ये दोस्तों अपडेट नहीं है। आप जैसे कि यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पर बिल्कुल आपको क्लियर दिख रहा होगा। तो ये एप्लीकेशन जो है अपडेट नहीं किया गया हुआ है, तो हम इसको अपडेट कैसे करेंगे। अपडेट करने के लिए आपको उस एप्लीकेशन पे सबसे पहले चले आना है एंड एप्लीकेशन पे आने के बाद आपको उसको एंड एप्लीकेशन पे आने के बाद आपको यहाँ पे ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको बीच वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद ये एप्लीकेशन यहाँ पे जो है डाउनलोड होना यानी अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। अपडेट होने के बाद ये एप्लीकेशन जो है आपको यहाँ पर ओपन का ऑप्शन दे देगा। तो चलिए हम यहाँ पर जब तक इसे अपडेट होने देते हैं, तो हमारा जो यहाँ पे एप्लीकेशन है वो यहाँ पे अपडेट हो चुका है। इसके बाद आपको इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है वो डायरेक्ट यहाँ पे इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको फिर थोड़ा देर आपको यहाँ पे वेट करना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पर जियो वीडियो कॉल एप्लीकेशन है वो अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद डायरेक्ट ओपन का ऑप्शन दे दिया है।
आप इसको ओपन करके इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड इसी प्रकार से आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।